नवसकार दोस्तों, दोस्तों जैसा कि आपको पता है अभी स्टॉक मार्किट में काफी उतार चड़ाव चल रहे हैं और ऐसे में शेयर्स को बाई या सेल करने के लिए थोड़ी समझदारी दिखानी होगी लेकिन हम यहाँ डेली ऐसे स्टॉक से सजेशन्स देते हैं जो आगे चल कर काफी अच्छा रिटर्न देते हैं और आज भी हम एक ऐसा स्टॉक लेकर आए हैं जो आने वाले समय में बहुत अच्छा रिटर्न देगा लेकिन फिर भी आपको इन्वेस्ट करने से पहले एक बार खुद जानकारी अवश्य लेनी चाहिए चलिए आपको इसके बारे में बताते हैं ये एक डिजिटल मार्केटिंग से जुड़ी हुई कमपनी है कमपनी 2000 में शुरू हुई थी और इसका हैटकॉर्टर इंडिया में है कमपनी का रिवेन्यू 82.6 प्रतिशत डिजिटल मार्केटिंग और 17.4 प्रतिशत सौफ्ट्वेर डेवलपमेंट से आता है कमपनी 400 वी इंडिया फॉर्चून है कमपनी का बड़ा क्लाइंट नेट्फलिक्स, डिजनी प्लस, बिटली, हुलू, दा न्यू योर्क टाइम्स है ये कमपनी इंडिया की एक बड़ी डिजिटल मार्केटिंग कमपनी और 1100 एंप्लोईस को 2020 में इसने अधिक रहन किया था कमपनी का मार्केट कैप 9,077 करोड का है कमपनी का 22.4 प्रतिशत हिस्सेदारी प्रमोटर के पास है कमपनी पिछले सालों में 1.75 प्रतिशत की सेल्स ग्रोध और 55.4 प्रतिशत की प्रॉफिट ग्रोध पाचुकी है कमपनी के पास 135 करोड का कर्ज है कमपनी 2021 में साल में कोई भी ब्रॉफिट नहीं कर पाई थी कमपनी का पी-ई रेशियो एक हजार पच्चेस और फेस वैल्यू दो की है कमपनी का प्लैन बहुत अच्छा है दोस्तों इस कमपनी का नाम ब्राइट कॉम ग्रूप लिमिटिड है इसने पिछले एक साल में 1563 प्रतिश्चत का रिटर्न दिया है और इसका स्टॉक प्राइस 67 रुपए के आसपास है दोस्तों ये कमपनी आगे चल कर अच्छा रिटर्न दे सकती है लेकिन आपको इसमें इंवेस्ट करने से पहले एक बार खुद जानकारी अवश्य लेनी चाहिए आशाय दोस्तों आपको हमारे दोरा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब अवश्य करें धन्यवाद